नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ एवं मनोकामनाएँ पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूँगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पर पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ आपके पाम के कंपेरिजन बिल्कुल नॉर्मल है, थोड़ा सा थंब जो है आपका शॉर्ट हो रहा है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट देता है। इस कंडीशन में इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना। पेशेंस थोड़ा सा कम होता है क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है, इसलिए अपने थॉट्स के ऊपर क्विकली एक्शन लेने की जो चेष्टाएं हैं वो ज़्यादा देखने को मिलती है। इस कंडीशन में ज़्यादा किसी के अंडर में कंफर्टेबल वर्क नहीं कर पाते क्योंकि खुद के रूल्स रेगुलेशन एथिक्स के अकॉर्डिंगली वर्क करते हैं। तो इस कंडीशन में सबसे पॉजिटिव पॉइंट आपके हाथ में यह आ गया कि आपका जो जुपिटर फिंगर है वो स्ट्रेंथ वाइज लॉन्ग है। तो इस कंडीशन में आप जैसे जातक रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकर होते हैं, जीवन में कभी किसी प्रकार की जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटते और इस कंडीशन में as a leader, adviser, guider, consultant या एज ए टीचर या टॉप लेवल मैनेजमेंट में काम करते हुए खासकर पाए जाते हैं। तो कहने का तात्पर्य यह है कि आप करियर वाइज तो बहुत टॉप लेवल मैनेजमेंट में पहुंचेंगे, लेकिन कब पहुंचेंगे वो यहाँ पर अभी पाम लाइन्स में जो है जजमेंट लिया जाएगा। तो करियर वाइज तो यहाँ पर फ्रूटफुल रिजल्ट्स आ रहे हैं। बाकी लिटिल फिंगर की लेंथ भी थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक पहुँच रही है। तो इस कंडीशन में कम्युनिकेशन स्किल अथवा मार्केटिंग स्किल, वर्क मैनेजमेंट अच्छा होता है। जो भी काम आप अपने हाथ में लेंगे अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट डाल उस काम को परफेक्टली डन कर पाएंगे। और वहीं जो थर्ड और फर्स्ट फिंगर की लेंथ है, फर्स्ट फिंगर की लेंथ जब लॉन्ग होती है तो सेल्फ रिस्पेक्ट भी ज़्यादा होता है, किसी के सामने झुकना ज़्यादा पसंद नहीं आता। और इस कंडीशन में नॉलेजेबल पर्सनैलिटी क्रिएट होती है क्योंकि जुपिटर कारक है सबसे मेन ज्ञान का, तो ज्ञान के विषय में बहुत ज़्यादा रुचि रखने वाले होते हैं, इसलिए जीवन में कभी किसी प्रकार के ज्ञान में या कोई भी चीज़ सीखने में किसी प्रकार से कमी नहीं लाते हैं। इसके अलावा देखेंगे फिंगर के ऊपर तो यहाँ पर आपकी सीधी खड़ी रेखा है, लेकिन उसके कंपैरिजन में आड़ी रेखाओं की श्रृंखला यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा है। तो ये रिश्तों में होने वाले थोड़े अनबन मतभेद दूरियों को भी यहाँ पर व्यक्त करता है। तो आपके रिलेशन कहीं ना कहीं थोड़े समय के बाद डिस्टर्ब हो जाने वाले यहाँ देखने को मिल रहे हैं, फिर वापस से फ्रेंडशिप हो जाती है, वापस से रिलेशन क्रिएट होता है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा ट्रबल आते रहता है। तो वो ऐसा क्यों होता है, अभी इस विषय में भी हम आगे चर्चा रखेंगे। बाकी फिंगर के जो नोट्स हैं वो डेवलप क्लियर कट नहीं है, थोड़ा ये कंफ्यूजिंग माइंडसेट देता है, डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं, किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने में। फेलेंजेस यहाँ डेवलप ठीक है, इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता इसमें ठीक देखने को मिलता है। और जो थंब का साइज कहा गया शॉर्ट है, तो इस कंडीशन में इंस्टेंट डिसीजन लेना, इंस्टेंट रिएक्ट करना, टू द पॉइंट बात करना और स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर देखने को मिल रहा है। ये चारों कॉम्बिनेशन आपके अंदर इस शॉर्ट थंब के कारण खासकर आएगा। और जहाँ थंब का जॉइंट पॉइंट है वहाँ मांसल अच्छा है, तो सेल्फ रिस्पेक्ट अच्छी देखने को मिलती है। यव का चिन्ह ओपन है तो पैसा जीवन में आएगा लेकिन रुकने नहीं वाला है, क्योंकि खर्चे आपके बहुत ज़्यादा यहाँ रहेंगे। इसलिए जब भी धन आए सबसे पहले कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट किया करें ताकि पैसे का प्रॉपर यूटिलाइजेशन होते देखने को मिले।
पाम का जो आपका साइज़ है वो स्क्वेयर शेप में कन्वर्ट हो रहा है, ये हार्ड वर्किंग नेचर दे रहा है। मेहनत में कोई कमी नहीं होती है। पंचुअलिटी मैनेजमेंट ये सारी चीज़ें कॉम्बिनेशन बहुत अच्छी दिख रही है आपके पाम में। तो करियर वाइज तो बहुत बेस्ट ये पूरे के पूरे रिजल्ट यहाँ पर दे रहा है। और यहाँ पर एक और मैं आपको बात बता दूँ कि आपका जो हार्ट लाइन है उसकी एक शाखा बहुत स्ट्रांगली जुपिटर तक गई है। तो इस कंडीशन में प्योर वर्कोहोलिक नेचर रहता है। खाली बैठना पसंद ही नहीं होता, कुछ ना कुछ वर्क करना, अपने आप को बिजी रखे रहना। इसीलिए आप अपने जो है पूरे ओवरऑल फैमिली से सबसे ज़्यादा महत्व अपने वर्क एवं करियर को देने वाले रहेंगे। अब यहाँ पर आते हैं मैरिज प्रोस्पेक्ट के रिगार्डिंग, तो उसके इंडिकेशन सबसे पहले जुपिटर देन आफ्टर शुक्र पर मिलते हैं। तो आपके जुपिटर पे तो बहुत पॉजिटिव साइंस आ रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर आपका जो है विंडो साइन क्रिएटेड हुआ पड़ा है। तो विंडो साइन बहुत शुभ होता है यहाँ पर, क्योंकि इस कंडीशन में मैरिज के बाद तो ग्रोथ होती है, लेकिन विंडो साइन का सबसे मेन जो असर है वो होता है मान सम्मान एवं प्रतिष्ठा। तो करियर वाइज तो ये इंडिकेशन बहुत ज़्यादा बेस्ट माना जाता है। मैरिड लाइफ बस ये रहता है कि इस कंडीशन में थोड़ा सेक्रीफाइस ज़्यादा करना पड़ता है। रीज़न इसके पीछे यही है कि आप career oriented, work oriented personality में आ रहे हैं, प्रैक्टिकल एटीट्यूड पर्सनैलिटी भी है, लॉजिकल भी है, लेकिन इसमें क्या रहता है कि मैरिज लाइफ में किसी भी व्यक्ति के साथ रिलेशन में थोड़ा कॉम्प्रोमाइजेज एडजस्टमेंट करने में ये थोड़ा जो है डिफ़िकल्टीज़ को दर्शाता है स्टार्टिंग में। इसलिए विंडो साइन कई मरतबा जो है मैरिड लाइफ के लिए थोड़ा सा नेगेटिव रहता है स्टार्टिंग में, लेकिन इसका कोई बहुत नेगेटिव मेनली असर होता नहीं है। थोड़ा सा स्ट्रेसेस आते हैं हल्के से, वो भी एडजस्टमेंट में। दूसरी बात करें तो यहाँ पर आपकी प्रोग्रेस लाइन भी है जो एम्बिशियस नेचर को दर्शाती है, और, और जो यहाँ पर आपकी आड़ी रेखाएं हैं ये मल्टीपल सोर्सेस ऑफ अर्निंग भी देती है और दयालु किस्म का नेचर भी देती है, जिसके अंतर्गत दूसरों का दुख दर्द समझना, खुद से जितना हो सकता है दूसरों को सहयोग प्रदान करना। और इस कंडीशन की सबसे अच्छी बात यह देखने को मिलती है कि इस कंडीशन में पेट लवर, एनिमल लवर होने के साथ साथ सोशल वर्क में कभी पीछे नहीं हटते। तो ये कॉम्बिनेशन भी बेस्ट है। तो जुपिटर अंततः रिस्पॉन्ड आपका सबसे बेस्ट जो करियर वाइज यहाँ कर रहा है। सैटर्न के ऊपर आए तो सैटर्न पर आड़ी रेखा है, तो ये मूड स्विंग का मेजर इशू देती है। इमोशंस फीलिंग्स में बहुत जल्दी फ्लक्चुएशन होते हैं और यही एकमात्र रीज़न है जिससे आपका रिलेशन डिस्टर्ब होता है। अब किस बात से आप नाराज़ हो, हो जाएं, किस बात से बिल्कुल भी प्रभावित ना हो या किस बात से सीरियस हो जाए, ये कोई व्यक्ति जज नहीं कर सकता। इमोशंस फीलिंग्स एकदम फ्लक्चुएट होते रहते हैं इस कंडीशन में, तो कोई भी काम लंबे समय तक टिक करके भी नहीं कर पाते, थोड़ा रुक रुक करके काम करना इस कंडीशन में पसंद आता है। और आपकी हथेली में मून लक लाइन की अवेलेबिलिटी है। मून लक लाइन लाइफ में कंफर्टेबिलिटी बहुत अच्छा देता है, चाहे करियर हो, इनकम हो या पर्सनल लाइफ हो, क्योंकि मून आपके मन को दर्शाता है, तो मन का तकरीबन सारा काम हो पाएगा। और अगर विदेश जाने का आपका किसी भी कारण से चेष्टा है या जन्म स्थान से दूर बसने का, तो जुपिटर की भी हेल्प मिलेगी आपको, क्योंकि जुपिटर पर आपका जो फेट लाइन है वो झुक रहा है, तो ये भी जो है बर्थ प्लेस से दूर सेटल करता है। इसके अलावा दूसरा जो लक है वो निकला है लाइफ लाइन से, तो खुद के एफर्ट मेहनत से आगे बढ़ेंगे और फिर उसके बाद यहाँ पर धीरे धीरे करके और भी ओवरलैप करते हुए रेखा जा रही है। तो आपकी हथेली में एक पॉजिटिव पॉइंट ये है कि आपकी भाग्य रेखा ने कभी आपका साथ नहीं छोड़ा। थोड़ी रुक रुक करके या चेंज होकर के ये चल रही है, लेकिन इस कंडीशन में जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो शैटन माउंट से आ रही है कि लाइफ में हर चीज़ मिलने के बाद भी इस कंडीशन में सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है, क्योंकि शनि की आड़ी रेखा चिंताएँ देती हैं। तो छोटी छोटी बातों पे ओवर रिएक्ट करना या ओवर थिंक करना या अनवांटेड टेंशन प्रेशर अपने ऊपर बिल्ड कर लेना वैसे योग भी यहाँ पर ये बनाता है। तो थोड़ा आपको मेडिटेशन अथवा प्राणायाम करना ज़रूरी है। इसका सेपरेट कोई रेमेडी करने की इतनी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपका एक तो जुपिटर भी स्ट्रॉन्ग है, ऊपर से फेट लाइन भी स्ट्रॉन्ग है, तो ऐसा कोई मेन इशू नहीं आ रहा है। ये इस इशू को आप जो है ओवरकम कर सकते हैं खुद के थोड़े यहाँ प्रयत्नों के द्वारा, क्योंकि आपको सिर्फ अपने इमोशंस पे थोड़ा कंट्रोल यहाँ करना है। दूसरी बात सूर्य के विषय में करेंगे तो आप एक स्टार का साइन देख पाएंगे यहाँ पे। ये स्टार का साइन बहुत लक्की साइन होता है। इस कंडीशन में पिता से थोड़ा वैचारिक अनबन मतभेद आता है, लेकिन अगर करियर वाइज बात करें बहुत ट्रिमेंडस ग्रोथ और success देता है। इस कंडीशन में नाम, ख्याति, इज्जत, पावर, अथॉरिटी, ये सबसे मेन, ये पांचों चीज़ सबसे मेन देखने को मिलती है लाइफ में। और इसका जो स्टार का जो एक प्रकार से इंडिकेशन है, ये आपको 32 के एज से कंटिन्यू देखने लगेगा। तो 32 के एज से मोस्ट प्रोबेबली आप high post authority, top level management या बहुत बड़े पद पर डेफिनेटली यहाँ पर पहुँच जाने वाले रहेंगे। और इस कंडीशन में इंडिपेंडेंट वर्क करना या अपना जो काम है दूर दूर तक फैलाना, ये सब भी देखने को मिलता है। अब सूर्य की रेखा के ऊपर देखेंगे तो आपकी हथेली में सूर्य की रेखा है, लेकिन ये क्या है, रुक रुक करके चल रही है। तो सूर्य की रेखा जब रुक करके चलती है तो कई मरतबा मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डालते हैं, लेकिन रिजल्ट नहीं आ पाता है। रीज़न बस यही है कि कंटिन्यूटी नहीं होती, क्योंकि शनि पर आड़ी रेखा है, तो बार बार जो ब्रेक ले लेते हैं या ध्यान भटकता है सिर्फ इसी कारण से। तो अगर आपका फोकस और कंटिन्यूटी अच्छा रहे तो फिर तो बहुत ट्रिमेंडस और बहुत जल्दी ही ग्रोथ मिलेगा। एक यशस्वी योग का निर्माण भी हुआ है आपके सूर्य के ऊपर, तो इस कंडीशन में खुद के दम पर प्रॉपर्टी बना पाते हैं, तो ये योग भी बहुत बेस्ट है। मरकरी के ऊपर अभी बात करें तो मरकरी की स्थिति पर मल्टीपल लाइन है जो कि मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज देता है, अट्रैक्टिव नेचर पर्सनैलिटी देता है, और इस कंडीशन में सेंस ऑफ ह्यूमर भी अच्छा देखने को मिलता है। किस व्यक्ति से कैसे बात करना है, कैसे काम निकलवाना है, इसकी सारी कैपेबिलिटीज़ भी अच्छी रहती है। और आपके हथेली में यूनियन लाइन भी स्ट्रांगली यहाँ पर रिएक्ट कर रहा है, तो इस कंडीशन में मैरिज के जो चांसेस है most probably within two year bright है, क्योंकि इसका एज जो है ट्वेंटी नाइन और थर्टी ही है। और यहाँ पर देखेंगे तो हृदय रेखा के अंत में गोपुच्छ की आकृति होना भी गुड सेंस ऑफ ह्यूमर और फ्लर्टी रोमांटिक नेचर को दर्शाता है। हार्ट लाइन से मल्टीपल्स लाइन आपके नीचे आते देखने को मिलेगा, ये इमोशनल सेटबैक करता है। इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रखना या लगाव हो जाना और फिर जब वो एक्सपेक्टेशन टूटना या उम्मीदें बिखरना, तब जाकर इमोशनली बहुत हर्ट हो जाने वाले रहते हैं। तो इस कंडीशन में आपको कहीं ना कहीं अपने इमोशंस को बहुत कंट्रोल करने की आवश्यकता है, क्योंकि आप इमोशनल नेचर के हैं और इमोशंस अपने ज़्यादा शो नहीं होने देते हैं। इस कंडीशन में हिडन नेचर हो जाता है, क्योंकि अपने मन की पूरी बात नहीं बता पाते हैं। तो थोड़ा आपको यहाँ पर अगर किसी से बहुत ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट है तो कहीं ना कहीं सेक्रीफाइस भी करना पड़ेगा और अपनी पूरी बात भी बतानी पड़ेगी, नहीं तो अपने इमोशंस को इतना बिल्ड कर लीजिए कि छोटी मोटी चीज़ें कभी भी आपको लाइफ में अफेक्ट ना कर सके। इसके अलावा अगर हेल्थ के रिगार्डिंग बात करें तो हेल्थ के लिए भी ये हार्ट लाइन इतनी अच्छी नहीं होती, लेकिन आपका इंटरनल मार्स स्ट्रॉन्ग है, ऊपर से मरकरी लाइन भी ज़्यादा है तो हेल्थ में कोई बहुत मेजर इशू नहीं आएगा, तब भी आप एक्सरसाइज, योगा, प्राणायाम जैसी चीज़ें करते रहे ताकि इन फ्यूचर हेल्थ के रिगार्डिंग भी कोई बहुत मेजर इशू ना रहे। माइंड लाइन के ऊपर देखेंगे तो देखिए माइंड और लाइफ लाइन जब ऐसे मर्ज होकर के, यानी एक समान जब चलते तो इंडिपेंडेंसी नहीं हो पाती है, थोड़ा जल्दी घुल मिल नहीं पाते, थोड़ा टाइम लेते हैं। तो यहाँ पर इंडिपेंडेंसी जो दिख रही है वो आप करेक्ट ट्वेंटी वन के एज से देखने को मिल रहा है। फिर यहाँ पर क्या हो रहा है कि राहु की बहुत सारी रेखाएं आकर के मर्ज हो रही है। राहु की रेखाओं का काम है इल्यूजन देना, डिज़ायर बहुत ज़्यादा देना और भ्रमित रखना। तो इस कंडीशन में एक प्रकार से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा जब डिज़ायर होती है और जब वो कंप्लीट ना हो तो ऑटोमेटिकली स्ट्रेसेस वरीज बढ़ती है और फिर ऊपर से शनि की आड़ी रेखा तिल का तार कर देती है, राई का पहाड़ कर देती है, यानी सोचने विचारने में छोटी छोटी बातों पे अफेक्ट होने लगते हैं। तो जो आप प्राणायाम करेंगे उससे क्या है कि शनि वायु तत्व है, तो इस कंडीशन में शनि के दुष्परिणाम भी खत्म हो गए। मेडिटेशन से जो आपका राहु का नेगेटिव इंपैक्ट आ रहा है या सैटर्न के भी, वो क्या है कि वो इल्यूजन देना या डिज़ायर देना, इमोशंस जो है डिस्टर्ब करना, वो सारी चीज़ें बहुत हद तक कंट्रोल हो जाएगी। तो इन सारी चीज़ों से बहुत आपको शुभ शुभाशुभ परिणाम देखने को मिलेगा। हालांकि इन सबसे परे अगर सबसे मेन बात किया जाए तो आपका जो मस्तिष्क रेखा बहुत मजबूत स्थिति में, क्योंकि बिल्कुल सीधी है, तो इस कंडीशन में मेंटली स्ट्रांग देखने को मिलते हैं, चाहे कितना भी वर्स्ट सिचुएशन क्यों ना आ जाए लाइफ में कभी भी, लेकिन डिस्टर्ब होने वाले नहीं होते हैं। क्योंकि क्या होता है कि जब माइंड लाइन आउटर मार्स से कनेक्टेड होता है तो ये बहुत हिम्मत दे देता है, साहस देता है, जुनून देता है। तो इस कंडीशन में लाइफ में जब चैलेंज हो आता है तो और स्ट्रांगली उसको जो है रिएक्ट करते हैं और मतलब विपरीत परिस्थिति में और ज़्यादा सृजक हो जाना वैसे योगो बनते हैं, यानी विपरीत परिस्थिति में और अच्छे तरीके से आप काम करेंगे। तो ये माइंड लाइन एक तो लॉन्ग हार्ड और डीप स्टडीज़ दर्शा रही है, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी दे रही है, मेंटली स्ट्रॉन्ग दे रही है। ओवरऑल बस थोड़ा सा अपने जो है डिसीजंस पे या इमोशंस पे कंट्रोल रखना, बाकी ये माइंड लाइन हर तरीके से आपको बेहतरीन सपोर्ट दे रही है करियर वाइज ग्रोथ करने के लिए, मेंटल स्टेबिलिटी के लिए एवं सेटिस्फेक्शन के लिए। क्योंकि माइंड लाइन के ऊपर से जब मरकरी लाइन बहुत हद तक गुजरती है तो आप जैसे जाते इंडिपेंडेंट वर्क डेफिनेटली करते हैं, जिसमें खुद के दम पर कोई नया काम शुरू करना और फिर हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या बढ़ती है। और माइंड लाइन से प्रोग्रेस लाइन निकलना यानी खुद के द्वारा लिए गए प्लानिंग्स के द्वारा निश्चित रूप से लाभ देखने को मिलना।
लाइफ लाइन में पहले क्या था कि अंदर की तरफ चला, फिर प्रोग्रेस लाइन के साथ जो स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी टू वाला लाइफ लाइन आपका, वो ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स कर रहा है, क्योंकि उसमें क्या है कि आपकी प्रोग्रेस लाइन भी निकलने लग रही है और ये लाइफ लाइन से जब प्रोग्रेस लाइन निकलती है तो खुद के द्वारा किया गया एक एक मेहनत या प्रयास जीवन में निश्चित रूप से सफलता लेकर के आने वाला रहता है। तो इस कंडीशन में ये भी जो फॉर्मेशन बहुत एक तो स्ट्रांग देखने को मिल रहा है और दूसरी यहाँ पर बात करें तो हल्की हल्की सी जो आड़ी रेखा है ये हेल्थ के रिगार्डिंग डिस्टर्बेंस देती है, तो थोड़ा आपको स्वास्थ्य पे भी ध्यान रखना है। स्वास्थ्य के रिगार्डिंग जो डिस्टर्बेंस है वो आपको यहाँ पर आने के योग है थर्टी फाइव में, और थर्टी फाइव में आइलैंड का भी साइन बना हुआ है, माइंड लाइन पे जो थोड़ा मेंटल स्ट्रेस देता है, इसलिए अभी से ही प्रिकॉशंस रखेंगे तो इन फ्यूचर डिस्टर्बेंस नहीं आएगा। इस प्रकार की प्रोग्रेस लाइन फाइनेंस बहुत अच्छा देती है और तकरीबन थर्टी के एज से जो कहा जा रहा है कि आपको मैरिज के भी हो गए, तो उस समय बहुत बेहतरीन प्रोग्रेस लाइन निकला आपका, तो उस समय घर लेने के योग भी बहुत बिल्ड हैं आपके। सपोर्टिव लाइन भी अच्छी जा रही है, सपोर्ट भी मिलेगा अच्छा खासा स्पाउस का। इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, थोड़ा जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचिएगा। और आउटर मार्क्स की स्थिति ठीक है, यहाँ पर एक सीधी खड़ी रेखा देख पा रहे होंगे आप, ये रेखा शत्रुहंता योग का निर्माण करती है। लाइफ में जितने भी एनिमीज बनते हैं, एनिमीज हालांकि ऐसे तो ज़्यादा नहीं बनेंगे, लेकिन जो भी व्यक्ति से थोड़ा मनमुटाव भी होगा वो खुद उल्टे पाँव वापस आएगा आपके पास। तो इस कंडीशन में कोई भी चाह करके भी बुरा नहीं कर पाता। ये बहुत अच्छा एक योग दिखा। शुक्र भी बहुत वेल सेटल्ड है आपके हथेली में, और शुक्र जब अच्छे होते हैं तो भौतिक संसाधन एवं लाभ जीवन का बहुत अच्छा मिलता है। तमाम तरह के मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड का लाभ मिलेगा। अच्छा रहन सहन, खान पान, अच्छी दिनचर्या, ऐशो आराम भरी, ऐशो आराम भरी जिंदगी, luxuries life, royalty, good standard of living. खर्चीलापन बेशक ज़्यादा रहेगा क्योंकि अपने शौक अरमान को ज़्यादा जो है ज़िंदा रखेंगे आप, और इस कंडीशन में लाइफ में समृद्धि व प्रसिद्धि कोई कमी नहीं आती। यहाँ देखेंगे बारीकी से तो स्ट्रेसेस लाइन है, लेकिन उतना जो है अच्छे से शो नहीं हो रही है। सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रांग है, तो इस कंडीशन में लाइफ में बहुत अपॉर्चुनिटी आती है जीवन शैली को सुधारने के लिए। और जो यहाँ पर ये ट्रायंगल का साइन है, तो इस कंडीशन में आप जैसे जातकों को लाइफ में सडन गेन और प्रोग्रेस देखने को मिलता है, क्योंकि ये केतु का क्षेत्र है और केतु अचानक से अपने लाभ देते हैं, तो इसलिए अचानक से हेल्थ बेटर होना, अचानक से एकाएक जीवन में शुभ समाचार देखने को मिलना, जन्म स्थान से दूर भी ट्रैवलिंग से बहुत ज़्यादा लाभ होता है। और चंद्र की स्थिति पर देखेंगे तो चंद्र पर ज़्यादा रेखाएं आ रही हैं और इन सारी रेखाओं में रेक्टेंगल स्क्वायर के साइन है। इट मीन्स कि आपके जितनी भी मनोकामनाएं रहेंगी, जो भी आपका मन चाहेगा वो सब कंप्लीट होगा। लेकिन ज़्यादा रेखाएं हैं तो मन बार बार विचलित होता है, मन थोड़ा भटकता है यहाँ पे। हालांकि ये सब मरकरी लाइन है और मरकरी लाइन का काम है अर्निंग कैपेसिटी को बढ़ाना, हेल्थ इंप्रूव करना, मैनेजमेंट स्ट्रॉन्ग करना लाइफ में ओवरऑल, और यहाँ पर आपकी जो इंटेलिजेंसी और लर्निंग हैबिट है उसको स्ट्रॉन्ग करना। तो ये आपको हेल्प करेगा लाइफ में अच्छे खासे ग्रोथ के लिए।
और इसके अलावा देखें आपके लेफ्ट हैंड में फेट लाइन के रिगार्डिंग, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके फेट लक लाइन जो है मून से ही निकलते हुए आगे की ओर बढ़ रहा है और लाइफ लाइन और माइंड लाइन से निकला है। तो इस कंडीशन में खुद के प्लानिंग, खुद के एफर्ट और खुद के मन, इन तीनों का कॉम्बिनेशन के द्वारा लाइफ में ग्रोथ करेंगे। मल्टीपल जो यहाँ पर आड़ी रेखाएं दिख रही हैं ये बार बार इमोशंस, फीलिंग्स में फ्लक्चुएशन और नेगेटिव थॉट्स देती हैं। तो इस कंडीशन में जो प्राणायाम, योगा, ये ये सारी जो चीज़ें परफॉर्म करेंगे, इन सारी चीज़ों से यानी जो नेगेटिविटी है इन सबसे बहुत जल्दी उभर पाने में सक्षम रहेंगे। ओवरऑल मैरिड लाइफ बहुत अच्छी रहेगी क्योंकि जुपिटर और शुक्र दोनों वेल प्लेस्ड हैं। करियर के रिगार्डिंग बहुत बेस्ट इंडिकेशन आपके राइट हैंड में देखा जो आपका एक्टिव डोमिनेटिंग हैंड है। फाइनेंस के रिगार्डिंग कभी चिंता करने वाली बात नहीं है, लेकिन यस पैसा नहीं रुकेगा तो इन्वेस्टमेंट करते रहिएगा तो फिर कोई दिक्कत आपको नहीं आएगा। और हेल्थ के ऊपर थोड़ा आपको ज़्यादा ध्यान देना है तो उसके लिए फिजिकल फिटनेस को कंटिन्यू आप रखिएगा। यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।